शायद ही कोई होगा जिसे kalakand नहीं पसंद। इतना टेस्टी होता है ये, खाने में इतना मलाईदार। आज मैं आपके लिए लाई हूँ kalakand की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और आसानी से। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि इसको बनाने में ना बहुत झंझट होगा, मुश्किल होगी,
तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी ट्रिक शेयर करूंगी
कि ये बहुत आसानी से भी बनेगा और मलाईदार भी बनेगा और खाने में मज़ा ही आ जाएगा।
आज की ये रेसिपी सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों से बनने वाली है, दूध और चीनी। Kalakand को बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से बनाने के लिए इस वीडियो के एंड तक बने रहें।
स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG food world में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
अब एक भिगोना लेना है भारी तले का और उसमें डालेंगे डेढ़ litre फुल क्रीम दूध। Kalakand बहुत ही टेस्टी बनेगा अगर आप full cream milk से बनाते हैं, या भैंस का दूध भी ले सकते हैं या फिर पैकेट का भी, पर लीजिएगा होल मिल्क। और दूसरे पैन में हम एक साइड में रख देंगे हाफ litre दूध, उसे भी बार बार चलाते रहेंगे। अगर हम एक साथ रख देते तो इसको टाइम लगता बनने में, तो हमने आधा litre अलग रखा है और डेढ़ litre अलग रखा है। डेढ़ litre जो है full cream milk, उसमें बॉयल आने तक उसको मिक्स करते रहेंगे और जैसे ही बॉयल आ जाएगा तो फ्लेम को ऑफ कर देंगे। देखिए बॉयल आ चुका है, अब मैं फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ। हलवाइयों जैसा kalakand बनाने के लिए आप रेसिपी के एंड तक बने रहें। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे एक cup पानी और साथ ही इसमें ऐड करेंगे दो tbsp के करीब White Vinegar. अगर Vinegar नहीं है तो आप लेमन जूस भी ले सकते हैं। इसको हम वाटर के साथ डाइल्यूट करते हैं ताकि ये काम तो करे दूध को फाड़ने का, पर एकदम से रिएक्ट ना करे और इसका जो टेस्ट है जो छेने का वो ख़राब ना करे। जब हम White Vinegar इसमें धीरे-धीरे करके ऐड करेंगे, पार्ट्स में ऐड करेंगे, एक साथ नहीं ऐड करेंगे, तो दूध गर्म ही होना चाहिए, बस फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। इसको ठंडा करके नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो ये जो है Chhena नहीं बन पाएगा जो हमें चाहिए kalakand के लिए। इसको मिक्स करते रहेंगे अच्छे से, बिल्कुल तले से हिलाना है। और देखिए धीरे-धीरे करके ये जो है Chhena आप देख सकते हैं वो अलग हो गया है। जो White Vinegar का सोल्यूशन था वो एक बारी में ऐड ना करें, ध्यान रखें, क्योंकि जो हमें पनीर चाहिए वो सॉफ्ट चाहिए। हम धीरे-धीरे जब ऐड करेंगे तो पनीर बिल्कुल सॉफ्ट निकलेगा। आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल अलग हो चुका है और Chhena बिल्कुल अलग। अब एक बाउल लेंगे और उस पर रखेंगे strainer, उस पर रखेंगे एक पतला कॉटन का कपड़ा। अब Chhena को अलग करने के लिए इसमें छान लेंगे। जो ये पानी है इसको फेंकिएगा मत, इसको आप किसी भी काम में ले सकते हैं, आटा गूंदने के या करी वाली सब्जी बनाने के।
अब जो Chhena है उसके ऊपर हम डालेंगे ठंडा पानी। तीन से चार litre पानी डालिएगा ताकि जो Vinegar का खट्टापन है वो सारा निकल जाए। पानी ऐड करने के बाद इसको हल्के हाथ से निकालते जाएंगे ताकि जो पानी है, जिसका खट्टापन है, अच्छे से निकल जाए। पानी ऐड करेंगे और हाथ से अच्छे से हिलाएंगे, बहुत हल्के हाथ से हिलाएंगे, ज़्यादा दबाव नहीं देना है। देखिए पानी पूरा अच्छे से निकल जाए, इसके लिए आप इसको एज it is छोड़ दीजिएगा। देखिए पानी सारा निकल जाएगा तो ये इतना सॉफ्ट Chhena आपको मिलेगा। इससे हम बनाएंगे kalakand. देखिए अब ये सुपर सॉफ्ट Chhena बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। किसी फोक की मदद से या फिर पोटैटो मैशर की मदद से इसे अच्छे से मैश करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर पोटैटो मैशर नहीं है तो आप ग्रेटर की मदद से ग्रेट भी कर सकते हैं, पर सबसे अच्छा रहता है कि इसे अच्छे से मैश किया जाए ताकि जो इसका टेस्ट आए kalakand में बहुत अच्छा आए, सॉफ्ट सॉफ्ट लगे वो आपको। ध्यान रखिएगा ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप डायरेक्ट इसको दूध में डाल देंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा जो हलवाइयों वाला आता है। Chhena बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, अच्छे से मैश हो चुका है। अब जो मैंने दूसरी साइड दूध उबलने रखा था, आधा litre दूध रखा था, वो स्लो आंच में मैं पका रही थी और कंटिन्यूस स्टर कर रही थी, वो अब हो चुका है एक cup. अब इसमें मैं ऐड करूँगी चीनी। चीनी मैं यहाँ पे ऐड करूँगी आधा cup, पर एक बारी मैं ऐड नहीं करूँगी, ध्यान रखिएगा। थोड़ी थोड़ी करके ऐड करेंगे क्योंकि kalakand ज़्यादा मीठा अच्छा नहीं लगता। और साथ के साथ एक बारी मैं अगर मैं चीनी ऐड कर दूंगी तो वो सारा पानी पानी से छोड़ जाएगी और ये kalakand की रेसिपी प्रॉपर तरीके से नहीं बन पाएगी जिस तरीके से हम चाहते हैं। तो थोड़ी थोड़ी करके ऐड करें। तो मैंने यहाँ पे आधा cup से थोड़ी सी कम चीनी डाली है। अच्छे से मिक्स करती जा रही हूँ। ग्रैन्यूल्स जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। और ध्यान रखिएगा Chhena पहले ऐड मत कीजिएगा, चीनी पहले ऐड कीजिएगा। चीनी भी हमें दो तीन बारी में डालनी है, एक बारी में नहीं डालनी। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम ऐड करेंगे Chhena जो हमने मैश किया था अच्छे से। आप इसे सुपर सॉफ्ट पनीर भी बोल सकते हैं। अब हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है ये, अब ज़्यादा देर नहीं लगनी। अच्छे से मिक्स करना है इसको। अगर हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे तो कलर चेंज हो सकता है, तो इसलिए ये ध्यान रखें हाई फ्लेम पर इसे जल्दी से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, कोई गुठलियाँ ना रहें। अब इसे ओवर कुक नहीं करना, जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए और थोड़ा सा पक जाए, यानी कि तीन चार मिनट में, इसमें दूध, चीनी, Chhena बिल्कुल भी अलग-अलग नहीं दिख रहा, सब मिक्स हो गया है। तो ये गुड साइन है कि हो गया है हमारा kalakand रेडी। Kalakand को सेट करने के लिए मैं एक बेकिंग ट्रे ले रही हूँ यहाँ पे कांच की, आप कैसा भी ले सकते हैं, थोड़ा ऊंचा होना चाहिए ताकि ये बर्फ़ी की शेप ले ले थोड़ी सी।
इसको स्पैचुला की मदद से हम अच्छे से सेट कर लेंगे, इवनली स्प्रेड कर लेंगे और रेडी है हमारा हलवाइयों जैसा टेस्टी टेस्टी kalakand. अब इस पे इवनली स्प्रेड करूँगी मैं ड्राई फ्रूट्स। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, पर पर्सनली मुझे इस पर सिर्फ पिस्ता अच्छा लगता है। पिस्ता को अच्छे से चॉप करके इस पर इवनली स्प्रेड कर दिया है मैंने। इस पर पिस्ता डालने के बाद इसको सेट करने के लिए स्पैचुला से हल्का सा दबा लीजिए और बिल्कुल रेडी है ये। अब थोड़ी देर में ये सेट हो जाएगा। अब इसको दो घंटे के लिए कम से कम ऐसे ही छोड़ दीजिए ढक के और ये प्रॉपर सेट हो जाएगा। उसके बाद इसको कट कर लीजिएगा। इसको बिल्कुल मार्केट स्टाइल में सर्व करने के लिए इस पर आप लगा सकते हैं चांदी का वर्क। ये मार्केट से मिल जाएगा आपको। इसको ऐसे ही लगाना है जैसे इस वीडियो में मैं आपको करके दिखा रही हूँ। हल्का सा डैप करना है। ये सॉफ्ट सॉफ्ट Chhena से बना kalakand आप कभी भी और किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं। तो ट्राई करें इस रेसिपी को और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बता सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि कोई रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूं। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टेस्टी टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.